Hello guys, welcome to our own technology channel. तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि angel one के अंदर डिलीवरी में अगर आप कोई शेयर बाय करते हो या फिर इंट्राडे में बाय करते हो तो कितना आपको चार्जेस लगता है। मैं आपको इस वीडियो के अंदर यही जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो एंड तक पूरा देखना। देखिए, अगर आपको पता नहीं चला तो आपका ये हाल होने वाला है। यहाँ पे देखिए कितने चार्जेस लगे, ग्यारह हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये समथिंग यहाँ पे चार्जेस लग चुके हैं। ठीक है, तो आपका भी यही हाल होगा अगर आप बिना जाने ट्रेडिंग करोगे, स्टॉक बाय और सेल करोगे। तो हम बात कर रहे हैं डिलीवरी इंट्राडे के चार्जेस के बारे में। अगर आप डिलीवरी के लिए लॉन्ग टर्म के लिए कोई भी शेयर बाय करते हो और सेल करते हो तो उसमें कितना चार्जेस लगता है, मैं आपको इस वीडियो के अंदर क्लियर बताने वाला हूँ। तो वीडियो विदाउट स्किप करे पूरा देखना, मैं आपको छोटी सी वीडियो के अंदर सब कुछ जानकारी देने वाला हूँ। अगर आप शेयर बाय करना चाहते हो निफ्टी बैंक निफ्टी में, तो इसको ओपन करते हैं। अब सपोज कि आपको H D F C bank का शेयर को बाय करना है, तो मैं बाय के ऑप्शन पे चले जाता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे देखिए गाइस, अगर मैं क्वांटिटी एक लेता हूँ डिलीवरी के अंदर चार्जेस जाने के पहले हम कि बाय चार्जेस कितना है और सेल का चार्ज कितना है, तो मैं एक क्वांटिटी डालता हूँ। तो आपको चार्जेस देखने के लिए जितने भी आपको चार्ज लगते हैं, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चार्जेस का ऑप्शन आपको नीचे दिखाई दे रहा है। आपको सिंपली इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद अगर आप एक शेयर खरीदते हो सोलह सौ बाईस रुपये का, तो यहाँ पे आपको देखिए वन पॉइंट नाइन्टी थ्री पैसे आपको लगेंगे, इतना आपको चार्ज लगेगा। इसमें ब्रोकरेज चार्जेस जीरो होता है angel one के अंदर अगर आप डिलीवरी के अंदर ट्रेड करते हो तो, मतलब शेयर बाय करते हो। अगर आपको यहाँ पे देखिए इतना चार्ज लगता है। अगर आप जैसे ही क्वांटिटी बढ़ाओगे, यहाँ पे यहाँ पे आप जैसे ही क्वांटिटी बढ़ाओगे, मैंने एक किया था, मैं दस करता हूँ, और अब आपको यहाँ पे चार्जेस देखने को मिलेंगे जो बढ़ चुके हैं, जो उन्नीस पॉइंट तीस पैसे हो चुके हैं। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी लेते हो तो आपके ज़्यादा चार्जेस लगेंगे। हर शेयर का अलग अलग चार्जेस है। अगर आप चार्जेस जानना चाहते हो तो यहाँ पे देखिए जो एक्सटर्नल चार्ज है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। Exchange transaction charge, stamp duty charge and SEBI fees जो है वो आपको देखने को मिलेगी। और टैक्सेस देखने को मिलेंगे, जो जीएसटी टैक्स है, जो सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स है, वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आप ऐसे ही टैक्स का पता लगा सकते हो और चार्जेस का, ब्रोकरेज चार्जेस का पता लगा सकते हो। अब हम बात करते हैं इंट्राडे की, लेकिन मैं एक और जानकारी दे देता हूँ। अगर आपको बाय करने में इतने चार्ज लगते हैं तो जब आप ऑर्डर को सेल करोगे तब भी आपको सेम चार्जेस सेम कंडीशन में देखने को मिलेगा। अगर आप एक साल बात करते हो तो हो सकता है कि चार्जेस कुछ इंक्रीज हो जाए या कम भी हो जाए, ये angel one के ऊपर डिपेंड है कि वो क्या करना चाहता है। अगर आपने पच्चीस क्वांटिटी अगर बाय की है और यहाँ पे फोर्टी मतलब फिफ्टी सेवन रुपीज़ लग रहे, अगर आप इसको सेल करोगे, अभी बाई चांस देखिए मैं एग्जांपल के तौर पे बता देता हूँ, यहाँ पे देखिए हाँ, ट्रेड एंड चार्जेस पे जाता हूँ मैं, और यहाँ पे मैंने भारतीय एयरटेल का शेयर जो है बाय किया था, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मेरे को 1.6 पैसे मिले। अगर मैं इसको सेल करता हूँ, ठीक है, पहले बाय किया था मैंने, अब मैं इसको सेल करता हूँ अगर भारतीय एयरटेल, और यहाँ पे सेल का बताया और एक क्वांटिटी मैंने खरीद की है, मतलब सेल करना चाहता हूँ डिलीवरी के अंदर, और यहाँ पे चार्जेस आ चुके हैं। अगर मैं चार्जेस पे टैप करूँगा तो यहाँ पे देखिए मेरे को चार्जेस ज़्यादा देना पड़ रहा है। वहाँ पे ख़रीदने का चार्ज अलग था, बेचने का चार्ज अलग था, और किसी किसी में सेम चार्ज लगता है कि आपको यही चार्ज लगेगा, लेकिन यहाँ पे चार्ज इंक्रीज हो गया। तो आप यहाँ पे टैक्सेस देख सकते हो बेचने में कितना चार्ज लग रहा है, ठीक है। तो I hope कि आपको पता चल गया होगा कि ख़रीदने पे और बेचने पे कितना चार्ज लग सकता है। अगर यहाँ भी मैं क्वांटिटी बढ़ा देता हूँ और चार्जेस देखता हूँ तो देखिए 49 हो चुका है। अब बात करते हैं गाइस इंट्राडे की। इंट्राडे पे मैं बता देता हूँ आपको कितना चार्ज लगेगा। इंट्राडे पे चला जाता हूँ। अब यहाँ पे मैं दो क्वांटिटी सिलेक्ट करता हूँ और चार्जेस देखता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी चार्ज आप डायरेक्टली देख सकते हो, exchange transaction charges, stamp duty charges और जो भी सेबी फीस है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, और सेलिंग पे आपको प्राइस देखने को मिल जाएगी। और अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हो तो गाइस उसमें बहुत ज़्यादा चार्जेस लगते हैं, उसकी वीडियो मैंने डिटेल्स में आई बटन के अंदर डाल दी है और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, तो वो वीडियो आप जाके वहाँ पे देख लेना। और I hope कि आपको पता चल गया होगा कि आप चार्जेस कैसे देख सकते हो Angel One के अंदर। आपको यहाँ पे नीचे ही देखने को मिल जाएंगे सारे चार्जेस जो आपको लगते हैं डिलीवरी के अंदर, लॉन्ग टर्म के लिए शेयर बाय करके या फिर इंट्राडे के अंदर शेयर को बाय करके। तो I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। अगर हम पे लेटर की बात करें तो यहाँ पे भी आपको चार्जेस देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे थोड़े ज़्यादा चार्जेस है तो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। जितनी क्वांटिटी बढ़ाओगे आप यहाँ पे, जितने ज़्यादा शेयर लोगे उतने ज़्यादा चार्जेस लगेंगे। I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करना। Thank you for watching this video.